दोस्तों, यूँ तो ताजमहल को प्रेम का प्रतीक कहा जाता है, लेकिन आज हम आपको प्रेम का वो प्रतीक दिखाने वाले हैं जिसके प्रेम के सामने ताजमहल भी फीका है। जी हाँ, वह है उत्तर प्रदेश के वृंदावन में स्थित Prem Mandir. आज की वीडियो में हम आपको Prem Mandir में स्थित फौहारे, श्री कृष्ण और राधा जी की झांकियाँ, श्री गोवर्धन धारण लीला, कालिया नाग दमन लीला, झूलाएँ व Prem Mandir में स्थित जितनी भी चीज़ें हैं उन सब सारी चीज़ों को हम आपको बहुत ही खूबसूरत ढंग से दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मेरी जितनी भी वीडियो आएंगी वो सबसे पहले आपको मिलती रहेंगी। तो आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे ही आप Prem Mandir में आते हैं तो आपको चारों तरफ एक से एक अद्भुत चीज़ें देखने को मिलेंगी। यहाँ आप देख सकते हैं राधा कृष्ण जी झूले पर झूलते हुए, ये अद्भुत झांकी यहाँ पर बनी हुई है जो कि देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। और आगे और हम चलते हैं, और अभी तो रात का समय है और रात के समय में Prem Mandir का क्या दृश्य रहता है वह देखकर आप अनुभव करिए। यह कुछ है नज़दीक से Prem Mandir का दृश्य। अभी हम आपको आगे मंदिर के अंदर का भी दृश्य दिखाएंगे, साथ में मंदिर के बगल में जो फाउंटेन है, फुहारे हैं, उस पर कृपालु जी महाराज का जो है कथा भजन चलता है वो भी दिखाएंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं, सारी चीज़ों को वीडियो में दिखाएंगे, तो वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखिए। अभी हम आपको मंदिर दिखाने का प्रयास करते हैं। बाहर से मंदिर कुछ इस तरह का दिखता है। यहाँ पर लोग बैठे हैं, भीड़ काफ़ी ज़्यादा है आज। और अभी हम धीरे धीरे ऊपर चल रहे हैं। बहुत ही बड़े रूप में जो है फैला हुआ है और इस तरह से हर कुछ ही सेकंडों में मंदिर का कलर जो है वह बदलता रहता है। आप देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे। भीड़ की बात करें तो आप देख सकते हैं चारों तरफ जो है लोग भरे पड़े हैं। अब ये देख सकते हैं मंदिर का कलर चेंज हो चुका है और एक अलग ही रूप में मंदिर आपको दिख रहा है। तो ये अद्भुत जो है स्वरूप मंदिर का, और अंदर से जो है और भी खूबसूरत लगता है। साथ में जो यहाँ पर फाउंटेन है, फाउंटेन के साथ में जो यहाँ पर ग्रास लगी हुई है, घासें जो बाकायदे उसको बेहतरीन ढंग से काटा गया है, डिज़ाइन जो दिया गया है वो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और ये मंदिर का गेट जो है बाहर से नक्काशीदार गेट, कितना बेहतर स्वरूप है। अंदर चलते हैं, आप देख सकते हैं मंदिर के पोर्च कह सकते हैं हम, जो छत है वह किस तरह से अद्भुत कलाकृति का उदाहरण है। हर एक पत्थर जो है वह एक खास संगमरमर से बना हुआ यह मंदिर है। और आपको बता दें कि यह जो संगमरमर इसमें प्रयोग किया गया है वो संगमरमर इटली से लाए गए हैं। एक बहुत ही खास तरह का संगमरमर है और इसके हर एक भाग को तराशा गया है बेहतरीन तरीके से, तो इससे जो है मंदिर काफ़ी अद्भुत देखने में लगता है। मंदिर के अंदर का ये दृश्य है। हालांकि मंदिर में बहुत ज़्यादा कई जगह ऐसे हैं जहां पर आप फ़ोटो वीडियो नहीं बना सकते हैं, इसलिए कुछ ही जगहों पर जो है फ़ोटो वीडियो आपको देखने को मिलेंगी। फिर भी जो अवेलेबल है हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। इस तरह से कुछ मंदिर के अंदर का दृश्य है और मैं बोल नहीं रहा हूँ वहाँ पे, बाद में वॉइस ओवर कर रहा हूँ क्योंकि भीड़ काफ़ी ज़्यादा थी, आवाज़ उतनी अच्छी नहीं आती हमारी। हम भी टहल रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं मंदिर के अंदर की जो शांति है उसको देख रहे हैं, मंदिर की भव्यता को। और कुछ चित्र यहाँ पर लगाए गए हैं। तो अभी आपने देखा मंदिर के भीतर का स्वरूप किस तरह से था। जहाँ तक वीडियो बनाने की परमिशन थी वहाँ तक की वीडियो हमने आपको दिखाई और अब आगे हम आपको दिखाते हैं। यह है खूबसूरत नज़ारा जो जिस तरह से आपने सुना होगा गोवर्धन पर्वत को भगवान कृष्ण जी ने जब जब इंद्र जी क्रोधित हो गए थे और कृष्ण जी ने गोकुल के लोगों को प्रेरित किया था गोवर्धन पूजा के लिए, तो उस समय जब भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को उठाया था और सुरक्षा की थी पूरे गोकुलवासियों की, तो ये उस समय की लीला को प्रदर्शित किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने बेहतर ढंग से गोवर्धन पर्वत को अपने सहयोगियों के साथ, उनके जो सहयोगी हैं वो भी अपनी लठ लगाए हुए हैं और गोवर्धन पर्वत का स्वरूप जो है वह बिल्कुल एकदम सजीव प्रतीत होता है। यहाँ पर झरने जो गिर रहे हैं वह बिल्कुल एकदम सजीव हैं। और आगे चलते हैं हम, यहाँ पर आप देखेंगे ये यहाँ पर जो घास लगे हुए हैं उनको काट कर जो आकृति दी गई है वह अपने आप में बिल्कुल एक बहुत ही अद्भुत है। और यहाँ पर कृष्ण और राधा जी रास रचाते हुए ऐसी झांकी प्रस्तुत की गई है। आसपास में गोपियां हैं।
तो यहाँ पर देखेंगे रास रचाते हुए जो कृष्ण जी और उनके साथ जो गोपियाँ हैं वह नृत्य करते हुए। और अब ये देखिए मंदिर अपने अद्भुत स्वरूप में, जिसका रंग बदल चुका है फिर से एक बार। और आगे हम दिखाते हैं आपको, महाभारत काल में आपने सुना ही होगा, भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन जी को गीता का उपदेश दिया था, तो उस चीज़ को यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया है। ऊपर अर्जुन जी के रथ पर श्री हनुमान जी विराजमान हैं और धर्म ध्वजा लगी हुई है। बहुत ही अच्छे ढंग से इसको बनाया गया है। घोड़े जो हैं वह दौड़ती हुई मुद्रा में दिखाए गए हैं। और अब ये आप देख रहे हैं मंदिर के अंदर स्थित जो फव्वारा है, कई रंग बिरंगे दृश्य में दिख रहा होगा। तो अभी आपने देखा दोस्तों किस तरह से इस फाउंटेन को सेट किया गया है और इस पर कृपालु जी महाराज का भजन चलता है। कुछ जानकारी देते हैं इस मंदिर के संबंध में। इस खूबसूरत मंदिर की स्थापना पांचवें JagadguruKripaluJiMaharaj द्वारा की गई है। और वृंदावन के कई मंदिरों के बारे में आपने सुना ही होगा, उनका इतिहास, उनकी आकर्षण वास्तुकला लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करती है। लेकिन Prem Mandir की बात करें तो Prem Mandir पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है। इस खूबसूरत मंदिर को देखने के लिए देश ही नहीं बल्कि विदेश से भी लोग आते हैं। और यहाँ की शांति और सुंदरता की बात करें तो भक्त जब यहाँ पर आते हैं तो वह जाना यहाँ से भूल ही जाते हैं। <laughs> इस तरह से उनकी स्थिति होती है यहाँ पर आके। इतनी सुंदर जो है यहाँ का दृश्य है।
तो अभी आप जो देख पा रहे हैं सामने कैमरे पर, यहाँ पर चित्रित किया गया है कैसे ग्वाल बाल के साथ जो है कृष्ण जी गैया चराने जाते थे और गैया जो हैं वह खड़ी होकर श्री कृष्ण जी की बंसी की धुन शायद सुन रही हैं, अगर मैं सही कह रहा हूँ तो। और ये अलग रूप में Prem Mandir. और दोस्तों इस मंदिर की एक खासियत यह भी है कि आपको दिन में यह मंदिर एकदम सफ़ेद दिखाई देगा, लेकिन जैसे ही हर सेकंड बदलता रहता है, जैसा कि आपने वीडियो में ही देखा। यहाँ पर स्पेशल लाइटिंग लगाई गई है और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर बड़े ही सुंदर स्वरूप में श्री राधा कृष्ण जी को दिखाया गया है। दोस्तों हमने अपनी वीडियो में आपको बेहतर ढंग से दिखाने का प्रयास किया। Prem Mandir के अंदर स्थित जितनी भी चीज़ें थीं हमने आपको दिखाई। वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक छोटा सा कमेंट हमको बहुत सारा मोटिवेशन देता है, बहुत कुछ चीज़ें हमको भी सीखने को मिलती हैं, उससे हम अपनी आगे की वीडियो में सुधार करते हैं। तो आप अपना छोटा सा सुझाव ज़रूर दें। मिलते हैं दोस्तों अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे।